ये बड़ी खबर राजस्तान के अलवर से है जहांपर हिंदू मैफूज नहीं है नियूज नेशन की बड़ी परताल में ये सच सामने आया है और ये सच आज आज आपको दिल और दिमाग खोल कर देखना चाहिए सुनना चाहिए और समझना चाहिए और इसके खिलाब आवाल भी उठानी चाहिए अलवर में हिंदू बच्चियों के साथ धिनोनी हरकते लगातार बढ़ती जा रही है कई मंदिरों पर कब्जा वहाँ पर किया गया है मज़िरे बना दी गई है धर में नहीं बदलने पर लोगों की हत्याय की गई है आर्टी और घंटी बजाने पर मंदिरों पर हमले किये गए है यानि मंदिरों में आर्टी करना और घंटिया बजाना पुजा पाट के दौरान एक तरह से पाबंदी जैसी सिती कई गांवों में हिंदू अबादीन आके बराबर रह गई है तीन तस्वीर आपके टेलेवीजन स्क्रीम पर है मंदिरों पर कभळा किया गया है अगर शंक बजाए जाते हैं तो ऐसा करने पर मंदिरों पर हमला किया जाता है वहाँ पर पूजा पाट करने की मनाही है मजबूरी में लोग अपने घर में भगवान की पूजा करते हैं लेकिन डर और दहशत के साई में दूसरी तस्वीर है हिंदू बेटियों पर जुल्म हो रहा है वो घर से बाहर निकलने पर अस्रक्षित महसूस करती है कि कब कोई आकर उन्हें छेड़ दे उनके साथ किसी दुशकर्म की बारदात को अंजाम दे दे हिंदू विहीन होते जा रहे हैं ये गाउं अलवर और भरतपुर यानि राजस्तान का जो मेवाद का इलाका है राजस्तान के भरतपुर जिले के भंडारा गाउं में 400 साल पुराने शिव मंदिर पर कबजा कर दिया गया भंडारा गाउं का शिव मंदिर अभी तिहास बन गया है उसे मस्जिद में मिला लिया गया है और वहां मस्जिद का निर्मान हो रहा है यहां कि हिंदू समाज के लोगों ने काफी उसका विरूद किया चुकि अब वो अलपसंख्यक है बहुत कुछ कर नहीं सकते तो उनके आख के सामने ही उनके मंदिर पर कबजा कर लिया गया और मस्जिद बना दिया गया अब ये लोग इतने दुखी हैं सोक संतप्त हैं कि जो एक मंदिर था वो भी निकल गया हाथ से यहां हिंदू बहुत कम है हज्जार घर से ज़्यादा मेव मुसल्मानों का है और उसके मुकाबले हिंदू यहां इतने कम है कि अगर परतिशत बताई जाए तो आठ दस फीसदी से ज़्यादा यहां हिंदू नहीं है तो ऐसी स्थिती नहीं है कि यह लड़ सकें अपने मंदिर के लिए संगर्ज कर सकें कानून का सहरा जरूर ले सकते हैं लेकिन उसका भी कोई फाइदा नहीं हुआ है इस भंड़ागाओं के तमाम बजूर्ब लोग और यहां के लोग हमारे साथ मौजूद है जो बताएंगे कि यह मंदिर कब से था, कितना पुरना था, कब कबजा हुआ, जैसे कर लिया गया आपका शुर्भि नाम क्या है? यासीर आऊं जी यह जो मंदिर है था, यह कितना पुरना था? यह साथ हमारे बाप दादाओं पर दादाओं के सामने से चला रहा जब पुरान मंदिर और मेरी उमर भी 75 साल की हो जै इसमें सेवा पूजा करते रहे हम अब साथ मुसल्मानों ने मतलब ये मंदिर मतलब ये खराब कर दिया बनाने नहीं दिया और सेवा पूजा नहीं करने देते हैं. हमारी जन्शंक्या बहुत कम है जी, अलपचंग खेक मैं. हमको ना जाए जी मतलब ये सताते हैं, और मंदर के कबजा कर लिया है इनों. तो मस्जद बना रहा हैं वहां? और इस सच को आज देश को सुनना समझना चाहिए कि आखिरकार हम किस दिशा में जा रहे हैं राजस्थान के मिवाद जिसका दिक्र हम लगातार कर रहे हैं वहाँ पर हिंदो पर अत्याचार हो रहा है इसका दहलाने वाला खुलासा हुआ है अलवर जिले के रामकर में यहां ग्यारहमी में पढ़ने वाली चात्रा से देड़ साल तक छेचार की गई मेव मुसलमानों ने बच्ची से बलातकार भी किया इस बच्ची ने स्कूल जाना छोड़ दिया मुसलमानों ने घर से इस लड़की को उठा कर ले जाने की कोशिश की तो तंग आकर लड़की ने 18 जून को कुए में कुद कर जान देने की कोशिश भी किये मामला पुलिस में पहुँचा तो परिबार पर दबाव बनाये गया कि आप समझाता करिए 23 जून को लड़की के पिता की हत्या कर दी गई शौग को जंगल में पेट से टांग दिया किया इनसाफ तो चाहिए हिम्मत तो करनी पड़ेगी एक तरह से पर इस समय मुझे बहुत डर लग रहा है क्योंकि न मैं पापा को खोचू की हूँ कोई भरोसा नहीं कि मेरे भाईयों तक कि मुसीपत बन जाए अब तक मैं मजबूत हूँ बयानों पे लेकिन आगे पता नहीं क्योंकि धमकिया तो अब भी हैं हमारे पास कहा गया है कि एक लास बिच गई आगए जाने कितनी लास बिच सकते हैं कोई भरोसा नहीं है अधिनम मुझे ना डेड़ सालों में मुझे इतना घुटन और यॉन्हों ने मेरे अंदर ना मुझे खुद को घुटने पर मजबूर कर दिया उन्होंने सर उन्होंने बहुत जित मैंने सोचा नहीं था कि मैं अब तक चुप थी क्योंकि अपने परिवार के लिए जिस दिन इंसाफ मांगा तो देखो मेरे पिता जी को क्या हलत कर दिया उन्होंने